Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.5 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। Draw a line segment of length 9.5 centimetre and construct its perpendicular bisector. एक लाइन सेगमेंट बनानी है आपको, लेंथ होगी उसकी 9.5 सेंटीमीटर और इसका फिर perpendicular bisector बनाना है। perpendicular bisector का मतलब है इस लाइन को वहां से डिवाइड करना है ताकि ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल भी हो। इसी को बोलते हैं हम perpendicular bisector. परपेंडिकुलर इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ 90 डिग्री का एंगल बनता है और बाइसेक्टर इसलिए क्योंकि बाई का मतलब होता है दो और सेक्ट का मतलब, सेक्टर मतलब ये टुकड़े हो जाते हैं, दो इक्वल टुकड़ों में डिवाइड कर देती है ये वाली लाइन, तो इसीलिए इसको perpendicular bisector बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बनानी है आपको एक लाइन सेगमेंट, लेंथ होगी 9.5 सेंटीमीटर। तो स्केल के ऊपर 0 से स्टार्ट होती है लेंथ, तो 9.5 आएगा, यहाँ ये 9 हो गया और 9 और 10 के बीच में ये जो लंबी वाली लाइन है ये 9.5 है, क्योंकि छोटे वाले जो पॉइंट होते हैं मिलीमीटर 1 2 3 4 5, यहाँ तक की लाइन सेगमेंट बनानी है आपको। तो 0 पे मैं पहले मार्क रखूंगा, एक एक पॉइंट मैं 0 पे लगाऊंगा क्योंकि 0 से शुरुआत करते हैं हमेशा, और ये 9 हुआ और यहाँ पे 9.5 होगा, तो ये हो गया 9.5 का मार्क। अब इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देते हैं, तो ये तो बन गई है लाइन सेगमेंट। यहाँ पे कोई नेम मेंशन नहीं है बुक के अंदर कि लाइन सेगमेंट का नाम क्या रखना है, तो हम अपने पास से रख लेते हैं, ए बी रख दिया मैंने इसका नाम। अब बनाना है इसका perpendicular bisector. तो perpendicular bisector कैसे बनाते हैं वो स्टेप्स ध्यान से देखना। जितनी आपकी ये लाइन है ए बी, आपको इसके आधे से ज़्यादा कंपास खोलना है और उसके लिए आप इस लाइन से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, आपको मेज़र करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ए पॉइंट पे रखा ये नीडल, तो थोड़ा मैं कंपास को बढ़ाता हूँ। ऐसे मैंने बढ़ाया तो मैंने देखा कि ये वाला पार्ट बड़ा है और ये छोटा है, तो ये जो पार्ट मैंने खोला है कंपास के ऊपर, ये इस पूरी ए बी लाइन के आधे से ज़्यादा है, क्योंकि आधा तो कहीं यहाँ पे आता ना। इस तरह आपको आधे से ज़्यादा कंपास खोलना है। उसके बाद ए और बी पॉइंट के ऊपर रख के बारी बारी से आपको दो आर्क्स लगानी है। तो पहले मैं ए के ऊपर रख रहा हूँ ये, और ऐसे ये एक ऊपर आर्क लगाई और एक ये ऐसे नीचे आर्क लगाई। अब इस कंपास के मेजरमेंट को हिलने नहीं देना है आपको, सेम यही मेजरमेंट रखना है और बी पॉइंट के ऊपर रख के और इन आर्क्स को ऐसे काट देना है। देखिए ये मैंने ऐसे आर्क लगाई तो यहाँ कट गई, ऐसे यहाँ पे ये वाली आर्क कट जाएगी जब मैं यहाँ पे ऐसे करूँगा। ये मैंने आर्क लगाई तो ये वाली कट गई, ये दोनों आर्क्स कटेंगी, ये होंगे आपके इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स। इनका कुछ नाम रख लेते हैं। लेट सपोज इसका नाम मैं सी रख लेता हूँ और इसका नाम मैं डी रख लेता हूँ। ये आर्क्स आपकी बड़ी बन जाए तो आप फालतू को मिटा भी सकते हो। आपका मेन पर्पस यही होता है कि आपको यहाँ पे पॉइंट की जरूरत पड़ती है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स की, और आर्क्स ये दिखनी चाहिए, तभी टीचर को लगेगा कि आपने कंस्ट्रक्शन की है। तो जो फालतू हो बस उसी को मिटाना, बाकी ये दिखनी भी चाहिए। सी और डी पॉइंट्स आ गए, अब इनको जोड़ देना है। यहाँ सी पॉइंट से और डी पॉइंट को बिल्कुल स्ट्रेट स्केल रख के, ताकि पॉइंट के ऊपर से आपकी लाइन जाए, इस तरह से रखना है और फिर इसको स्ट्रेट जोड़ देना है। तो ये जो सी डी बनेगा ये यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, और ये वाला जो पॉइंट है, अगर इसका नाम मैं कुछ रख दूं ओ, तो यहाँ ए ओ की जो लेंथ है वो ओ बी के बराबर होगी। आप मेजर करके वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो ये दोनों टुकड़े बराबर हो जाएंगे, तो ये तो हो गया बाइसेक्ट, और क्योंकि यहाँ 90 का एंगल भी तैयार हो जाएगा तो ये हो गया परपेंडिकुलर। इस तरह से perpendicular bisector को ड्रॉ किया जाता है। ये कंस्ट्रक्शन पूरी हो गई है। अब इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। जैसे जैसे हमने किया है उसी तरह से स्टेप्स भी लिखने हैं। पहला step, draw a line segment A B is equal to 9.5 centimetre. हमने एक लाइन सेगमेंट बनाई ए बी और उसका मेजर था 9.5 centimetre. Taking A and B as centers and radius more than half of AB, draw two arcs which intersect each other at C and D. इस ए और बी पॉइंट को सेंटर मान के, सेंटर से मतलब है यहां आपको कंपास की नीडल लगानी है, यहां कंपास की नीडल लगा के और कंपास को इस पूरी ए बी के आधे से ज्यादा खोल के आपको दो आर्क्स लगानी है, एक और ये दो, ऐसे फिर बी पे रख के एक और ये दो, तो ये आपकी इंटरसेक्ट हो जाएंगी सी और डी पॉइंट पे। ये हो गई intersect. Join C D, C D को ज्वाइन कर दीजिए। Then C D is the perpendicular bisector of A B line segment. तो जो सी डी है ये ए बी लाइन सेगमेंट का perpendicular bisector तैयार हो जाएगा। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।